नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप भी यूज़ करना चाहते हैं Roposo App और आप उसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में यहाँ पर प्ले स्टोर को ढूंढ लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का आपको एक ऐप मिल जाएगा प्ले स्टोर का, ट्रायंगल की शेप का। तो आपको इस ऐप को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको एक ऑप्शन मिलेगा थ्री लाइन के बगल में, यहाँ पर लिखा है search for apps and games. तो यहाँ पर आपको इस ऑप्शन पर टच करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है R O P O S O. तो यहाँ पर ये टाइप करने के बाद आपको अपने कीबोर्ड से यहाँ पर इसे सर्च वाले ऑप्शन पर टच कर देना है और यहाँ पर आपके सामने इस तरह से ये ऐप आ जाएगा और आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर ग्रीन से कलर में इंस्टॉल का। आपको सिंपली इस ऑप्शन पर टच कर देना है और यहाँ पर आपको बस थोड़ा सा वेट करना है और ये ऐप डाउनलोड होने लगेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका ये सर्कल कंप्लीट होने के बाद ये ऐप डाउनलोड हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा इंस्टॉलिंग शो होने लगा है। तो उसके बाद यहाँ पर आपका ऐप इंस्टॉलिंग होने लगेगा और यहाँ पर अब आप देख सकते हैं हमारी ये ऐप स्कैन होने लगी है और उसके बाद आपको वेट करना है और यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ चुका है। अब यहाँ पर आप अपने होम में जाकर देख सकते हैं हमारी ये ऐप हमारी होम स्क्रीन पर आ चुकी है, यानी कि डाउनलोड हो चुकी है। अब आप इसमें अपनी आईडी बनाकर इसे यूज़ कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें।